Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. देखिए, हम लोगों ने लास्ट वीडियो में क्लास 6 का चैप्टर नंबर 1 कर लिया था, ठीक है। यदि आपने चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, मैंने आप लोगों को 6 से 10 तक की कंप्लीट चैप्टर जो है वो पढ़ाए हैं। इसके बाद जो है हम नए तरीके से अब हम इसको बहुत इजी वे में याद रखेंगे। चैप्टर ये आपको याद नहीं होते हैं, कई बच्चों के कमेंट आते हैं, तो इसको पीडीएफ फॉर्मेट में यानी क्वेश्चन आंसर के माध्यम से आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से याद रख पाओगे। लेकिन आपको सबसे पहले चैप्टर तो पढ़ना है, आप प्लेलिस्ट में जाकर पहले चैप्टर पढ़ेंगे। तो चलिए चैप्टर नंबर 2 देखते हैं कि इसमें से कौन-कौन सी लाइनें इंपॉर्टेंट रही जिनको हम क्वेश्चन फॉर्मेट में देख सकते हैं। राजस्थान का इतिहास है चैप्टर का नाम। तो फर्स्ट देखें क्वेश्चन, किस क्षेत्र का उल्लेख ऋग्वेद, रामायण, महाभारत, चरक संहिता और बृहत संहिता में मिलता है? तो उस क्षेत्र का नाम है मरु प्रदेश। तो मरु प्रदेश जो है किसको हम कहेंगे? सेकंड क्वेश्चन इसी से है रिलेटेड, प्राचीन मरु प्रदेश का विस्तार वर्तमान किस जिले में है? तो जिनको हम कह रहे हैं मरु प्रदेश, तो उसमें देखिए अभी वर्तमान का बीकानेर आ जाएगा, बाड़मेर, जैसलमेर, गंगानगर, चूरू और नागौर। तो आपको ये याद रखना है मरु प्रदेश का, ठीक है, पश्चिमी राजस्थान जिसको हम कहते हैं। नेक्स्ट देखिए थर्ड है क्वेश्चन, जांगल प्रदेश की राजधानी का क्या नाम था? तो जांगल प्रदेश की राजधानी का नाम अहिछत्रपुर, जिसको हम वर्तमान में कहते हैं नागौर। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, देखिए इस तरीके से आपका चैप्टर जो है बहुत ही कम समय में कंप्लीट हो जाएगा, आपको इंटरेस्टिंग भी लगेगा और आपको हर चीज जो है याद भी होती जाएगी। जांगल प्रदेश में कौन-कौन से जिले आते हैं? बीकानेर आता है, नागौर आता है और जोधपुर का जो है कुछ भाग आता है। तो याद रखना है मरु प्रदेश में बीकानेर आता है, बाड़मेर, जैसलमेर, गंगानगर, चूरू और नागौर। और जांगल प्रदेश में भी बीकानेर आता है, नागौर है और जोधपुर का कुछ भाग आता है। फिफ्थ है क्वेश्चन, यादव वंश के बलराम और श्री कृष्ण द्वारिका जाते समय किस क्षेत्र से होकर गुजरे थे? ठीक है, तो द्वारिका गुजरात में जब गुजरात गए थे तो बीच में जो है किस क्षेत्र से होकर गुजरे थे? तो वह जांगल क्षेत्र, यानी कि जिसको हम क्या कह रहे हैं आजकल, बीकानेर, नागौर और जोधपुर का भाग, ठीक है, तो यहां से होकर गुजरे थे बलराम और श्री कृष्ण। नेक्स्ट देखें, किस जनपद की राजधानी महाभारत काल में विराट नगर थी और उस जनपद का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है? तो यह है मत्स्य जनपद, ठीक है, मत्स्य जनपद जो है इसका उल्लेख हमें किसमें मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। और महाभारत काल में मत्स्य जनपद की राजधानी थी विराट नगर। और वर्तमान में हम जानते हैं जयपुर और अलवर का जो भाग है यह मत्स्य जनपद में आता था। ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। और आपको मैंने लास्ट वीडियो में चैप्टर 1 जब करवाया था 6 क्लास का, उसमें बताया था कि आपको हर एग्जाम में एक प्रश्न वहां से मिला है, चैप्टर 2 में से भी आपको एक प्रश्न मिला ही है, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि यहाँ पर आप लोगों से जांगल प्रदेश की जो राजधानी क्या थी, ये आपसे पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद जो है आपके एग्जाम में महाभारत काल में जो है राजधानी विराटनगर जो है किस जनपद की थी, ये आपसे पूछा जा चुका है। इसी तरीके से हर लाइन जो है इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, और जो गलती आप लोगों ने पहले की है अब वो आप नहीं करेंगे, चैप्टर आप पढ़ेंगे और उसके बाद इनको सॉल्व करेंगे। सेवन है, सूरसेन जनपद में कौन-कौन से जिले आते हैं? तो भरतपुर आता है, धौलपुर आता है और करौली आता है। एट्थ देखिए, सूरसेन जनपद की राजधानी क्या थी? तो सूरसेन जनपद की राजधानी थी मथुरा, ठीक है। जांगल प्रदेश की राजधानी अहिछत्रपुर थी, सूरसेन जनपद की राजधानी मथुरा थी, ठीक है, और मत्स्य जनपद की थी विराटनगर। नाइन्थ देखो, आर्यों का आरंभिक जनतंत्र कौन सा था? तो आर्य यानी कि सबसे पहले जो है कहाँ पर आए थे? तो आप खुद ही जो है अगर आप मैप जो है वो देखेंगे तो इसी तरह यहाँ पर ही आए होंगे राजस्थान में, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट ये बोलना चाहे कि आप जो है डिटेल में इसे बताइए, डिटेल के लिए आप लोग चैप्टर पढ़िए, मैंने आपको वहां पर बहुत अच्छे से मैप के द्वारा समझाया भी है। टेंथ देखो, मत्स्य जनपद का वर्णन किस यात्री ने किया? तो चीनी यात्री युवान चांग ने किया। कहीं कहीं पर आपको जो है हुएन सांग भी लिखा मिलेगा, लेकिन आपकी बुक में ये दिया हुआ है युवान चांग, ठीक है। किस यूनानी लेखक ने सूरसेन का उल्लेख किया है, सूरसेन जनपद का उल्लेख किया है? तो यूनानी लेखक जो है वह है सिकंदर। अब कंफ्यूजन यहाँ पर क्या रहता है, दोनों ही आपने लाइनें पढ़ी हैं। तो मत्स्य जनपद का जो उल्लेख किया है वह एक चीनी यात्री ने किया है, और सूरसेन जनपद का उल्लेख जो है वह एक यूनानी लेखक ने किया है, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। याद सब कुछ रहता है लेकिन फिर भी जो है भूल जाते हैं। ट्वेल्थ देखिए, कौन सी प्रशस्ति में सूरसेन नामक राजवंश की जानकारी प्राप्त होती है? तो वह प्रशस्ति है बयाना प्रशस्ति। कहां पर है ये? भरतपुर में। कौन सी प्रशस्ति में सूरसेन नामक राजवंश की जानकारी प्राप्त होती है? तो वह है बयाना प्रशस्ति। नेक्स्ट देखो, सिकंदर के आक्रमण के समय पंजाब में कौन सी जातियां राजस्थान में आकर बसी? तो जब सिकंदर का आक्रमण हुआ तो उस समय पंजाब से कौन सी जाति जो है वो राजस्थान में आकर बसी? मालव, शिवी और अर्जुनायन, ये तीन जो है जातियां राजस्थान में आकर बसती हैं। कहां से आई ये? पंजाब से आई। फोर्टीन देखो, वर्तमान में राजस्थान के कौन से क्षेत्र पर शिवी जाति ने आधिपत्य स्थापित किया? तो राजस्थान के कौन से क्षेत्र पर जो शिवी जाति कहां पर आकर रही? तो यह उदयपुर का पूर्वी, पश्चिमी और उत्तर के क्षेत्र पर जो है वो आकर ये रहती है। याद रखें आप, उदयपुर क्षेत्र में जो है शिवी जाति जो है आकर रही। शिवी जनपद की राजधानी कौन सी थी? तो अब ये इंपॉर्टेंट हो गया। तो माध्यमिका या हम इसे मच्छमिका कहते हैं, शिवी जनपद की राजधानी थी, ठीक है। अब आप खुद ही देख लीजिए, चैप्टर नंबर टू है और कितने इंपॉर्टेंट जो लाइनें हैं इसमें हैं और आपके एग्जाम में आपको देखने को मिली हैं। जो बच्चे गलती कर देते हैं कि वो हर चीज़ को इम्पोर्टेंट नहीं मानते हैं और एग्जाम में फिर ये सोचने लग जाते हैं, आसान से प्रश्न में भी जो है वो गलतियाँ उनसे हो जाती हैं। उसका कारण यही रहता है, चैप्टर नहीं पढ़ते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर करते हैं। 16 है, माध्यमिका के अवशेष जो है कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो माध्यमिका के अवशेष जो हैं चित्तौड़ के पास जो नगरी है इस गांव से प्राप्त हुए हैं। चित्तौड़ के क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो चित्तौड़ के क्षेत्र को जो है मेवाड़ के नाम से जाना जाता है। मेवाड़ नहीं मिले तो आप याद रखें मेदपाट के नाम से जानते हैं। मेदपाट भी यदि आपको नहीं मिले एग्जाम में तो प्रागवाट मिलेगा। राजस्थान के भरतपुर अलवर क्षेत्र में किस जाति ने आधिपत्य स्थापित किया था? तो शिवी जो जाति थी, मैंने आपको बताया कि उदयपुर के आसपास जो है वो आकर बसती है। वहीं पर ये जो दूसरी जाति थी अर्जुनायन, ठीक है, ये कहाँ पर आकर बसी? पंजाब से आई थी, भरतपुर और अलवर क्षेत्र में आकर यानी मेवात में आकर जो है ये बसती है अर्जुनायन। मालवों की शक्ति का केंद्र कौन सा स्थान था? मालवों की शक्ति का केंद्र जो है कौन सा स्थान था? यानी जो मालव थे ये कहाँ पर आकर बसे? तो ये जयपुर के निकट जो नगर है टोंक, यहाँ पर आकर बसते हैं। तो तीनों के बारे में आकर मैंने आपको बताया कि पंजाब से तीन जातियां सिकंदर के आक्रमण के समय आती हैं राजस्थान में। एक तो बसती है भरतपुर अलवर के क्षेत्र में अर्जुनायन, दूसरी जो है जो मालव थे ये बसते हैं जयपुर के पास में टोंक में, ठीक है। और तीसरी जो मैंने आपको बताई शिवी, ये जो है कहाँ पर आकर बसी थी? यह बसी थी उदयपुर के पूर्वी, पश्चिमी और उत्तरी क्षेत्र में, ठीक है। चलिए आपको यहीं पर जो है ये याद हो जा रही होंगी। ट्वेंटी है मालवों की विजय का जो यूप अभिलेख है ये कहाँ पर स्थित है? तो यह नांदसा भीलवाड़ा में स्थित है। इस अभिलेख में, यूप अभिलेख में जो है मालवों की विजय का उल्लेख मिलता है, ठीक है। कहाँ पर रही थी ये? टोंक में। किसके आक्रमण से जनपद व्यवस्था जो है समाप्त हो गई? तो जनपद व्यवस्था जो है वो पांचवी सदी में समाप्त हो गई जब हूणों का आक्रमण होता है। जनपदों के पतन का वर्णन जो है हमें कहाँ से मिलता है? तो इनका जो है वर्णन कि हूणों ने आक्रमण किया और जनपद व्यवस्था हो गई समाप्त, तो इसका जो हमें पता लगता है बृहद संहिता नामक जो ग्रंथ है उससे हमें मालूम पड़ता है। जनपद की समाप्ति के बाद सभी क्षेत्र जो है किन नामों से जाना जाने लगे? तो अब जनपद समाप्त हो गए, उसके बाद जो है हम इनको मेवाड़ नाम से जानने लगे, बागड़, मारवाड़, हाड़ौती, डूडाड़ और मेवात, ठीक है। तो आप मैप जो है जरूर देखें और मैप में जाकर जो है ये चीज़ समझने की कोशिश करें कि कौन सा जो क्षेत्र है वो मेवाड़ कहा गया, कौन सा क्षेत्र बागड़ कहा गया, कौन सा मारवाड़, कौन सा हाड़ौती, कौन सा डूडाड़ और कौन सा मेवात, ठीक है। प्राचीन शिवी जनपद का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है?
तो जो शिवी जनपद है, मैंने आपको बताया उदयपुर के आसपास का क्षेत्र शिवी जनपद कहा गया, तो इसको जो बाद में मेवाड़ कहा गया और मेवाड़ में उदयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, राजसमंद और भीलवाड़ा, ये क्षेत्र जो हैं, ये जो जिले हैं आते हैं। मेवाड़ की कुल कितनी राजधानियां रहीं? तो आपको पता है कि मेवाड़ की जो है सात राजधानियां रहीं, समय समय पर राजधानियां जो है परिवर्तित रही, ठीक है। सबसे पहले राजधानी जो है वो नागदा रही, उसके बाद जो है वो आहड़ को राजधानी बनाया गया, फिर कल्याणपुर को राजधानी बनाया गया, चित्तौड़ को राजधानी बनाया गया, फिर कुंभलगढ़ राजधानी रही, चावंड रही और उदयपुर रही। सीक्वेंस याद रखना है इसमें, ठीक है, पूछा जाएगा एग्जाम में। कल्याणपुर के बाद जो है मेवाड़ की कौन सी राजधानी बनी? चित्तौड़ बनी। किसने बनाई? तो ये हम जब टेंथ क्लास पढ़ेंगे तो वहां आपको ये समझ में आ जाएगा किसने जो है नागदा को राजधानी बनाया, किसने आहड़ को बनाया, किसने चित्तौड़ को बनाया, ठीक है, किसने कुंभलगढ़ को बनाया, ये सब कुछ आपको वहां पता चलेगा। अभी क्लास 6 है तो यहाँ आपको बस इतना याद रखना है कि मेवाड़ की कुल जो है सात राजधानियां समय समय पर बनाई गई। नेक्स्ट देखो 26 क्वेश्चन कहता है कि राजस्थान के कितने क्षेत्र बागड़ के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है बागड़ अलग है और बांगड़ अलग है, ठीक है। यहाँ हम बात कर रहे हैं बागड़ की, तो बागड़ में दो क्षेत्र आते हैं, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। नेक्स्ट देखो, पिलानी के पास जो है नरहड़ क्षेत्र को कहा जाता है बागड़। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है 27 क्वेश्चन, क्योंकि हम बागड़ क्षेत्र में केवल डूंगरपुर और बांसवाड़ा को ही जानते हैं, लेकिन आपको जो है ये भी जानना है कि एक और क्षेत्र है जो बागड़ क्षेत्र में आता था, जो कि पिलानी के पास जो है एक क्षेत्र है नरहड़ क्षेत्र, ये भी बागड़ क्षेत्र में आता है। मरु प्रदेश को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको मारवाड़ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और सबसे पहले जो है मरु प्रदेश में ही आकर जो है वो बसते हैं विदेशी। 29 देखिए, मंडोर पर सातवीं शताब्दी में किसका शासन था? याद रखें सातवीं शताब्दी पर यहाँ पर गुर्जर प्रतिहार जो थे उनका शासन था। 30 है, कोटा बूंदी का क्षेत्र वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हम हाड़ौती क्षेत्र के नाम से जानते हैं, ठीक है। कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ ये सब हाड़ौती क्षेत्र में आता है। केवल पूछ लिया जाए कोटा बूंदी का क्षेत्र वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है, तो हाड़ौती क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। उसके बाद देखिए, कोटा बूंदी पर प्राचीन काल में किस जनजाति का शासन था? तो यहाँ पर जो है मीणा वंश का शासन रहा। बूंदी नामकरण किसके नाम पर पड़ा? तो बूंदी जो नाम पड़ा है वह बूंदा मीणा के नाम पर इसका नाम पड़ा। जयपुर के आसपास का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था? तो इसको जो है हम डूंडाड़ क्षेत्र के नाम से जानते थे। नेक्स्ट देखिए, कछवाहा वंश से पहले ढूंढाड़ क्षेत्र में किसका शासन था? तो कछवाहा वंश से पहले जो है यहाँ पर मीणा और बड़ गुर्जर जो है वो रहा करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से 34 क्वेश्चन जो है हमने अभी कंप्लीट किए हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 जो है वह क्या कहता है कि मेवाड़ पर जो है किस वंश का शासन रहा? तो यहाँ पर गुहिल और सिसोदिया वंश का शासन रहा। यही गुहिल वंश जो है आगे चल के सिसोदिया वंश में परिवर्तित हो गया। तो ये जो गुहिल वंश था, सिसोदिया वंश था, ये कहाँ पर इनका शासन रहा? तो मेवाड़ क्षेत्र में रहा। 36 क्वेश्चन है कि अलवर भरतपुर का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता है? तो अलवर भरतपुर का क्षेत्र जो है वह बाद में मेवात क्षेत्र के नाम से जाना गया। और यहाँ पर जो है किनका आधिपत्य रहा? तो यहाँ पर मेव जाति का जो आधिपत्य रहा। तो मेवात क्षेत्र जैसे ही आपने सुना तो आपके दिमाग में आया अलवर और भरतपुर के बारे में बात चल रही है। क्वेश्चन 38 है कि मेव जाति का जो प्रसिद्ध नायक था वह कौन था? तो वह हसन खां मेवाती था। तो याद रखना है पूरा नाम आपको, क्योंकि एग्जामिनर हो सकता है ये मेवाती वर्ड ही ना दे, हसन खां ही दे दे, तो आपको याद रखना है हसन खां मेवाती। 39 है कि हसन खां मेवाती जो है किस युद्ध में राणा सांगा की ओर से लड़ा गया था? तो खानवा का युद्ध जो हुआ था उसमें राणा सांगा की तरफ से जो है पाती पेरवन पद्धति के द्वारा जो है यहाँ पर खानवा के युद्ध में हसन खां मेवाती साथ किसका देते हैं? राणा सांगा का साथ देते हैं, ठीक है। फोर्टी क्या है कि प्रतापगढ़ को जो है किस नाम से जाना जाता था? तो इसे जो है कांठल नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट देखिए 41 क्या है कि झालावाड़ क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? तो केवल जो है झालावाड़ जो क्षेत्र है, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, ये इसको हम जो है हाड़ौती क्षेत्र के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा केवल हम झालावाड़ की बात करें तो जो मालवा है यानी मध्य प्रदेश का जो भाग था उसमें कुछ भाग जो है राजस्थान का जो है शामिल था, जिसमें आता था झालावाड़ क्षेत्र, तो इसको हम मालवा के नाम से भी जानते हैं। शेखावटी क्षेत्र में कौन कौन से क्षेत्र आते थे? तो चूरू, सीकर, झुंझुनू, ये किसमें आते थे? शेखावटी क्षेत्र में। 43 है ब्यावर और अजमेर क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जो है मेरवाड़ा नाम से जाना जाता है। तो एक जो है मेरवाड़ा है, मेरवाड़ा जिसमें ब्यावर और अजमेर आ रहे हैं, एक मेवात है, मेवात में अलवर और भरतपुर आ रहे हैं, ठीक है। और मालवा जो है झालावाड़ क्षेत्र को कहा जाता था। तो इस तरीके से इस चैप्टर में 43 लाइन है जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन फॉर्मेट में हमने देखी हैं, इनको याद करने में आपको बहुत ही जो है आसानी होगी, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। और इसमें से आपको पता ही है, आप लोग एग्जाम देकर आए हैं, गलतियां आपसे हुई हैं, क्यों हुई हैं ये भी आपको पता चला होगा। बहुत ही आसान जो है वो प्रश्न आ जाते हैं एग्जाम में, लेकिन वो हमें कठिन जब लगते हैं जब हम उनको अच्छे तरीके से नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। तो आपके लिए ज़रूरी है बहुत अच्छे तरीके से जो है इनको समझना और उसके बाद इनको याद रख पाना। तो इस तरीके से देखिए राजस्थान gk जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया, पहले बुक भी पढ़ाई मैंने, वन लाइनर क्वेश्चन आंसर भी कराए, तो मुझे बिल्कुल इतना तो पता ही है कि जितने भी बच्चे हैं जिन्होंने भी चाहे कोर्स लिया हो, चाहे जिन्होंने यूट्यूब पर पढ़ाई की हो, मैंने जो आप लोगों को पढ़ाया, तो राजस्थान gk में से आप लोग क्वेश्चन जो हैं वह हो सकता है एक या दो क्वेश्चन आप गलत करके आए हो, लेकिन मैक्सिमम आप सभी लोग जो हैं सही करके आए हैं राजस्थान gk के, ठीक है। तो क्योंकि हम लोगों ने बहुत प्रॉपर वे में पढ़ाई की थी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम चैप्टर नंबर 3 करेंगे, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.